अभी तक पाच एफायर रेजिस्टर हो चुक है उसमें तीन सिटी पूलिशन को और दो आईशा नगर पूलिशन को इसमें अभी तक 33 एक्विज की अरेस्ट हो गी है और बाकी इंवेस्टीकिशन जारी है जैसे जैसे अरफी निश्वन हो रहा है उनको हम लोग करने की तैयारी सब रखी है जी गिरफटार के हैं तो सब पक्तबाथ हैं या फिर भागाने वाले जो इंस्टीकिटर्स हैं उनकी भी करफ़तारी है इसमें जिन जिन लोगों ने एक्टिवी पार्टीचिपेशन पाट लिया था रायट करने में या बेंगा फसाद करने में उनको आरेश्ट करें और उसमें जो ऐस्फत्र बाजी किया कि उसमें इसे बहुत सारे लोग पारेष्ट हो चुके बाकिया अरेस्ट करना बाकिया है वह इन्वेस्टिकेशन हमारा जारी है और हम लोगों आगे चलके जितने भी इविदंस निकलता है हम लोगों को अरेस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं अभी फिलाल जो है कुछ लोग उसमें से फरार है लेकिन उसमें इसमाइल है कुछ है रिजवान बैटरी वाला करके एक जो भी है रिजवान करके है उनको अरेस्ट किया गया है जमाते लेमा अवान पार्टी का रजा अकाटमी के लोगों पर क्या फाई आप भी है क्या उनकी गिरफ्तारी वो पाई इसमाब लेटर जैसे इविदेंस आमने आता है वैसे वैसे हम लोग करवाई करते रजा अकडमी के बारे में अभी तक तो गिरद्दरी नहीं हुई है लेकिन जो जो लोग उसमें हैं जिनका पार्टिसिपेशन है उसको अरेस्ट हो जाएगा जिसमें कुछ वीडियोस वाइन हो रहे हैं जिसमें कुछ यूट्यूब चैनल पर उसी दिल लोगों ने बयान दिये हैं काफी बढ़काओ बयान दिये जाहे हो सुनित दिमा के कि अधियर तो पुलिस की हो रही है जिसे सामने आता है उसी उसको पहले स्टिक्शन किया जाता है वेरिफिक्शन करने के बाद में उसके ओपर गुना विदा कि लोगता है हम को दो ही चीज मानूम आ है एक तो फिर्या दी और दूसरा आरोपी हम लोग किसी पार्टी का पक्षा का बात नहीं कर रहे हैं हम लोग जो गनुन जिसने हाथ में लिया और उसी मतबिक उन्होंने गुनेगारी सुरुक कुवर्तन किया उसको हम लोग आरेश्ट कर रहे हैं उसके खिलाफ कड़ी करवाई कर रहे हैं इसका इन्वेस्टिकिशन जारी है उसको 120 भी लगा है इस वीडियो को लाइक करें हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन ज़रूर पेस करें